हेलो बच्चों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल online Shikshan पर। कैसे हैं आप सभी? I think आप सभी अच्छे होंगे। तो आपके सामने आज फिर मैं एक नई भर्ती को लेकर के आया हूं, जो कि उच्च न्यायालय में स्टेनोग्राफर की पोस्ट पर निकाली गई है, जिसकी अंतिम तिथि 30 अगस्त 2023 है। जो भी इच्छुक कैंडिडेट है वो इस भर्ती में अपना फॉर्म भर सकते हैं। फुल नोटिफिकेशन के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, एक एक करके आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। अगर आपका कोई भी डाउट बचता है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, उसका रिप्लाई भी आपको जल्दी ही दे दिया जाएगा। तो चलिए वीडियो की करते हैं शुरुआत। फुल नोटिफिकेशन आपको कहाँ से मिलेगा तो उसके लिए मैं आपको बता दूं, चाहे तो आप Online Shikshan टेलीग्राम पर सर्च करके हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तेरह हज़ार कुछ मेंबर उसमें ज्वाइन हो रखे हैं, वहाँ पर आपको फुल नोटिफिकेशन मिल जाएगा। बाकी आप Official Website से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले Rajasthan High Court की वेबसाइट पर आना होगा, या आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। इसका लिंक मैं वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी दे दूंगा। तो सबसे पहले आप इस वेबसाइट पर आएंगे और यहाँ पर रिक्वायरमेंट वाले ऑप्शन पर जाकर के रिक्वायरमेंट सेक्शन को ओपन कर देंगे। तो सबसे जो पहला नोटिफिकेशन ही होगा स्टेनोग्राफर राजस्थान का, यही आपकी वो वैकेंसी है। इसको ओपन यहाँ से कर लेते हैं। चलिए, ये नोटिफिकेशन उच्च न्यायालय की तरफ से 28 जुलाई 2023 को रिलीज़ किया गया है, जिसमें फॉर्म भरने की डेट 1 अगस्त 2023 से लेकर के 30 अगस्त 2023 तक रहने वाली है और एप्लीकेशन फ़ी भी सबमिट करने के लिए यही डेट रहेगी। एप्लीकेशन फ़ी यानी आवेदक शुल्क की हम बात करते हैं। अगर आप जनरल कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी या नॉन क्रिमिनल कैटेगरी को छोड़कर किसी भी कैटेगरी में आएंगे तो आपको सात सौ रुपये पे करने होंगे। यानी अगर आप राजस्थान से किसी अन्य स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपको सात सौ रुपये यहाँ पर देने होंगे। अगर आप राजस्थान के अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी में आते हैं तो आपको पाँच सौ पचास रुपये शुल्क देना होगा, या राजस्थान के एससी एसटी में आते हैं तो आपको साढ़े चार सौ रुपये यहाँ पर एग्ज़ाम फीस लगने वाली है। एज लिमिट की बात करते हैं तो अगर आप 18 से 40 वर्ष के बीच है तो आप इस फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं। टोटल पोस्ट आपकी दो सौ सतहत्तर रहने वाली है, जिसमें आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। अगर आप ट्वेल्थ पास है, आर्ट या साइंस या कॉमर्स या किसी भी स्ट्रीम से आपने ट्वेल्थ कर रखी है और साथ में ओ लेवल एग्ज़ाम या कोपा या डाटा प्रिपरेशन, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर या डिप्लोमा इन कंप्यूटर साइंस यानी बीसीए या कंप्यूटर एप्लीकेशन का आपने कोई कोर्स कर रखा है, या अगर ये भी नहीं है तो ट्वेल्थ में आपके पास कंप्यूटर साइंस होनी चाहिए, तभी आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है और कंप्यूटर की आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो यहाँ पर आपको वेतन भी अच्छा खासा देखने को मिलेगा, तैंतीस हज़ार आठ सौ से लेकर के एक लाख छः हज़ार सात सौ रुपये तक का पर मंथ दे होगा। ये आपकी स्टेनोग्राफर की वैकेंसी है, तो इसमें आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम के बाद सेकंड जो स्टेप होगा वो आपका टाइपिंग का होगा, यानी शॉर्ट हैंड टाइपिंग। अगर आप इंग्लिश में जो है शॉर्ट हैंड टाइपिंग करते हैं तो छः मिनट में आपको अस्सी वर्ड पर मिनट के हिसाब से जो है स्पीड निकालनी है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हिंदी के लिए सत्तर वर्ड पर मिनट और छः मिनट का आपका ये पैसेज होगा। टाइपिंग के बाद आपका एक इंटरव्यू भी होगा जिसके कोई मार्क्स यहाँ पर नहीं जोड़े जाएंगे, सिर्फ ये क्वालिफाई ही रहेगा। बाकी अधिक जानकारी के लिए आप इस Official Website पर आकर के इस नोटिफिकेशन को रीड कर सकते हैं। एक अगस्त दो हज़ार तेईस से आप फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे, जब मैं आपको फॉर्म भर के बता दूंगा कि कैसे आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो please like share subscribe channel को ज़रूर किया करिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए। कोई भी आपका डाउट रह गया है तो कमेंट बॉक्स में आप कर दीजिएगा, उसका भी रिप्लाई आपको जल्दी ही मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। धन्यवाद।